इस वीडियो में हम Capital P और Small p की पहचान सीखेंगे। आप भी मेरे साथ साथ पढ़ने की कोशिश कीजिए। ये है Capital P, Capital P और ये है Small p, Small p। ये क्या है? Capital P और ये क्या है? Small p। P से बनता है पीकॉक। पीकॉक यानी मोर। पी पीकॉक, पीकॉक यानी मोर। अब आप बताइए पी से क्या बनता है? पीकॉक। पीकॉक यानी मोर। बिल्कुल ठीक। Capital P, capital P, small P, small P। ये क्या है? Capital P और ये क्या है? Small p। P से बनता है पैरट। पैरट यानी तोता। पी पैरट, पैरट यानी तोता। अब आप बताइए पी से क्या बनता है? पी पैरट, पैरट यानी तोता। बिल्कुल सही। ये है Capital P, Capital P और ये है Small p, Small p। ये क्या है? Capital P और ये क्या है? Small p। P से बनता है पाइनएप्पल। पाइनएप्पल यानी अनानास। पी पाइनएप्पल, पाइनएप्पल यानी अनानास। अब आप बताइए पी से क्या बनता है? पाइनएप्पल, पाइनएप्पल यानी अनानास। शाबाश। ये है Capital P, Capital P और ये है Small p, Small p। ये क्या है? Capital P और ये क्या है? Small p। P से बनता है पेंसिल। पेंसिल जिससे हम लिखते हैं। पी पेंसिल। अब आप बताइए पी से क्या बनता है? पी पेंसिल। शाबाश। अब हम Capital P और Small p को लिखने का तरीका सीखते हैं। Capital P लिखने के लिए सबसे ऊपर वाली लाइन से तीसरी लाइन तक एक सीधी लकीर। अब वापस इस पॉइंट पे आएंगे और फिर पहली लाइन से दूसरी लाइन के दरमियान एक आधा दायरा सा। मुकम्मल हो गया capital P. Small P लिखने के लिए दूसरी लाइन से चौथी लाइन तक एक सीधी लकीर। अब दूसरी लाइन पे वापस आएंगे और बिल्कुल जैसे capital पी लिखा था एक आधा सा दायरा तीसरी लाइन तक यहाँ लाके मिला दिया, मुकम्मल हो गया स्मॉल पी। Capital पी के लिए पहली लाइन से तीसरी लाइन तक सीधी लकीर, वापस इस पॉइंट पे आए और फिर आधा दायरा पहली से दूसरी लाइन के दरमियान, यह है capital पी। Small P के लिए पहली से चौथी लाइन के दरमियान सीधी लकीर, वापस इस पॉइंट पे आए और फिर आधा दायरा दूसरी से तीसरी लाइन के दरमियान, मुकम्मल हो गया स्मॉल पी। Capital पी के लिए पहली लाइन से तीसरी लाइन तक सीधी लकीर, वापस इस पॉइंट पे आए, आधा दायरा पहली से दूसरी लाइन के दरमियान, मुकम्मल हो गया capital पी। Small P के लिए दूसरी से चौथी लाइन सीधी लकीर, वापस इस पॉइंट पे आए, गोलाई में आधा दायरा दूसरी और तीसरी लाइन के दरमियान यहाँ लाके रोक दिया स्मॉल पी। मजीद कोशिश करते हैं। Capital पी के लिए पहली से तीसरी लाइन तक सीधी लकीर, वापस इस पॉइंट पे आए, आधा दायरा दूसरी से पहली से दूसरी लाइन के दरमियान यहाँ लाके जोड़ दिया, मुकम्मल हो गया capital पी। Small P के लिए दूसरी से चौथी लाइन तक सीधी लकीर, वापस इस पॉइंट पे आए, आधा दायरा दूसरी से तीसरी लाइन के दरमियान यहाँ लाके रोक दिया स्मॉल पी। Capital पी के लिए पहली से तीसरी लाइन तक सीधी लकीर और फिर आधा दायरा capital पी। Small P के लिए पहली से चौथी लाइन तक सीधी लकीर और फिर आधा दायरा रोक लिया स्मॉल पी। अब आप बताइए capital पी के लिए कहाँ से शुरू करेंगे? सबसे ऊपर वाली लाइन से, और कहाँ तक जाना है? तीसरी लाइन तक, और वापस इस पॉइंट पे आएंगे और अब क्या करेंगे? गोलाई की सूरत में ये आधा दायरा बनाएंगे, पहली से दूसरी लाइन के दरमियान यहाँ लाके रोक देंगे। ये क्या है? Capital पी। शाबाश। स्मॉल पी लिखने के लिए कहाँ से शुरू करेंगे? दूसरी लाइन से, और कहाँ तक जाना है? चौथी लाइन तक। और अब कहाँ आएंगे? वापस जहां से शुरू किया था, और अब क्या करेंगे? गोलाई में आधा दायरा दूसरी और तीसरी लाइन के दरमियान और यहाँ लाके रोक देंगे। ये क्या है? स्मॉल पी। शाबाश। चलिए अब आप लेटर पी से शुरू होने वाली चीजों के नाम बताइए। ये क्या है?
पैरट। पैरट यानी तोता। और ये क्या है? पेंसिल। अब ये बताइए, ये क्या है? पीकॉक। पीकॉक यानी मोर। बिल्कुल सही। फिर से कोशिश करते हैं, ये क्या है? पेंसिल। और ये क्या है? पीकॉक। पीकॉक यानी मोर। अब ये बताइए, ये क्या है? पैरट। पैरट यानी तोता। और ये क्या है? पाइनएप्पल। पाइनएप्पल यानी अनानास। बिल्कुल ठीक। एक मर्तबा फिर कोशिश करते हैं। ये क्या है? पीकॉक। पीकॉक यानी मोर। और ये क्या है? पेंसिल। अब ये बताइए, ये क्या है? पाइनएप्पल। पाइनएप्पल यानी अनानास। और ये क्या है? पैरट। पैरट यानी तोता। बिल्कुल ठीक। शाबाश। अब आप इस वीडियो को बार-बार रिप्ले करके इसके साथ-साथ पढ़ने और लिखने की कोशिश कीजिए। इस तरह आप बहुत जल्द Capital P और Small p की पहचान सीख लेंगे।